अपर फैमिली कैसे है आप लोग उमीद करती हूँ अच्छे होंगे मस्त होंगे स्वस्त होंगे और में बना रही हूँ यहाँ घ्राची इटली देख सकते हैं आप लोग मैं इटली को बना करके फराइ करती हूँ में इकली फ्राई की हूँ मैं बना रही हूँ रोटी और यह मैं बनाई हूँ क्या बोलते हैं इसे मुंफली और लासुल और मिर्ची तेल नमक डाल करके चत्नी मुंफली की चत्नी है इकली के साथ खाने के लिए बहुत टेस्टी लगता है तो जिनको खाना है आप दोगा है बना रही हूँ सावी को कि लांगी यह जो है हमारी मक्षन यानि की मलाई जिसे मैं गरम करूंगी तो इसमें से घी निकलेगा और यह फिरिज में से मैं निकाली हूँ इसलिए भी इतना यह का बलते हैं टाइट है मतलब जम गया है तो यह धीरे धीरे गलेगा जले आगको है मैंस जह इफज़ करें हुता है कि देख सकते हैं आप लोग कि यह है दुद्ध की मलाई जो मैं निकाल निकाल के मेरी ममी रखती हैं और इसमें से निकलेगा घी मैं चला इसलिए रही हूं कि जो मलाई के यह है ना जलना जाए कि इसे गूर डालके या इसमें चिनी डालके मिला के खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है इसलिए मैं चला रही है यह जलना नहीं चाहिए इसका जो यह है यह वाला तो यह है घी देख सकते हैं आप लोग कैसे निकल रहा है तो क्या है ना कि दूद्ध को पहले गरम करके और मैं फिरीज में रख देती हूं फिरीज में रखने के बाद किया होता है ना कि छाली जो है जम जाती है जो घी होता है ना छाली के उपर आ जाते है और जम जाते है उसी छाली को निकाल निकल के रखते हैं और एक दिन घी बनाते हैं मलाई निकल के तो देख सकते हैं फा रखने पर ये रीड कलर के होजालेगाल, लेकिन रखने होलेगाल, तो मैं इसे अब गैस को बंद कर देती हूं, किए हो गया है, यह जो निकल जाता है, बिल्कुले, तो घी जो है फानली हो जाता है, तो मैं इसे अब छानूंगी छनी से उसके बाद इसमें डालूंगी चीनी गुड़ नहीं डालूंगी क्यूंकि आज कल जो बरसात की गुड़ है न मुझे तेखने में बिल्कुल भी आचा नहीं लगता है इसलिए मैं डालूंगी इसमें चीनी यहां जो है मेरी घी निकल चुक की है इसमें थोडा सा गीर गया है तो कोई बात नहीं क्यूंकि इसे खाना ही है रखना में है देख सकते हैं अब लोग कि ये आलू और केले की सबजी है और ये जो मैं बनाई हूँ इसको घी की मलाई की जो बनाई हूँ ओ है और ये इटली और ये बेदाम की चत्नी जो मेरे फाइनिली खाना देख सकते हैं आप लोग कि रेडी हो चुका है और मैं चलिए अब नस्ता करने के लिए तो जिनको जि वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई नमस्ते पड़ाम आप सभी को